ओम नमः शिवाय। नमस्कार मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि April 2021 से दिसंबर 2021 तक किस राशि के जातकों की शादी होगी। यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा, क्योंकि यह वीडियो सभी राशि के जातकों के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण एवं उपयोगी है। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें। लेकिन आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट कर दें एवं वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें।
मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में कोई भी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो कुछ भी जानने के लिए मैसेज अवश्य करें। मित्रों, अब आगे मैं आपसे बात करने वाला हूं कि April 2021 से दिसंबर 2021 तक किस राशि के जातकों की शादी होगी। मित्रों, यदि आप मेष राशि के जातक हैं तो आने वाले कुछ महीनों में आपके लिए कोई शुभ समाचार आ सकता है। आने वाले समय से पहले यदि आप अपने जीवन साथी की तलाश कर रहे थे तो आने वाले कुछ महीनों में आपके जीवन साथी की तलाश पूरी होगी। आने वाले समय में आपके लिए विवाह का प्रस्ताव अवश्य आएगा। मित्रों, आने वाले कुछ महीनों में आपके कुंडली के मुताबिक कुछ ग्रहों का योग आपके शादी की प्रबल संभावना बना रहा है। आप में से जो भी जातक प्रेम विवाह करना चाहते हैं तो आने वाले कुछ महीनों में आपको अपने घर वालों से बात करनी चाहिए। मित्रों, इसके बाद है वृषभ राशि। यदि आप वृषभ राशि के जातक हैं तो आने वाले कुछ महीनों में आपके लिए कोई शुभ संकेत मिलेगा, जिस संकेत के कारण आने वाले समय में आपको विवाह का प्रस्ताव मिलेगा।
इसके बाद तीसरी राशि है मिथुन राशि। मित्रों, यदि आप मिथुन राशि के जातक हैं तो आने वाला कुछ महीना आपके शादी के दृष्टिकोण से, आपके विवाह के दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा शुभ परिणाम देगा, क्योंकि आने वाले समय में आपके लिए विवाह का योग बन रहा है। मित्रों, आने वाले समय में प्रेमी जातकों के लिए भी उनके पार्टनर के साथ शादी करने की प्रबल संभावना है। मित्रों, आप में से जो भी जातक किसी को पसंद करते हैं एवं आने वाले समय में यदि आप अपने प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो आने वाले समय में आपको जो परिणाम मिलेगा, आपको जो रिजल्ट मिलेगा, वह परिणाम आपके अनुकूल होगा, जिसके कारण आने वाले कुछ महीनों में मिथुन राशि के जातकों की शादी अवश्य होगी। इसके बाद है तुला राशि। मित्रों, यदि आप तुला राशि के जातक हैं तो आने वाले समय में आपके लिए विवाह का शुभ योग बन रहा है। आने वाले समय में यदि आप शादी करने की योजना बना रहे हैं तो आने वाले कुछ महीनों में शादी के बंधन में आप बंध सकते हैं। आने वाले समय में आपका लव लाइफ बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। आपके प्रेमी या आपके प्रेमिका के साथ आपका संबंध बहुत ज़्यादा मजबूत होगा। आप में से जो भी जातक अब तक अविवाहित हैं तो आने वाले समय में आपको शादी का प्रपोजल मिल सकता है। इसके अलावा आने वाले समय में आपके कुंडली के मुताबिक आपके लिए विवाह का योग बन रहा है। मित्रों, इसके बाद है अंतिम राशि यानी कि कन्या राशि। आप में से जो भी जातक, जो भी दर्शक कन्या राशि के जातक हैं एवं आने वाले कुछ महीनों में यदि आप शादी करना चाहते हैं तो आपको विवाह संबंधी कोई शुभ समाचार अवश्य मिलेगा। आप में से जो भी दर्शक अब तक अविवाहित हैं तो आने वाला समय आपके लिए बहुत ज़्यादा शुभ एवं बेहतर होगा। आने वाले समय में आपको शादी का प्रपोजल अवश्य मिलेगा। आने वाले समय में यदि आप प्रेम विवाह करना चाहते हैं तो प्रेम विवाह के दृष्टिकोण से भी आपका समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। आने वाले समय में यदि आप प्रेम विवाह करते हैं तो आपके समय का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा।
मित्रों, अगर कुल मिलाकर देखा जाए तो मेष राशि, वृषभ राशि, मिथुन राशि, तुला राशि एवं कन्या राशि, ये कुछ राशि है जिन राशि के जातक यदि आने वाले समय में शादी करना चाहते हैं तो इनके विवाह की प्रबल संभावना नजर आ रही है। तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के बारे में आपका जो भी विचार हो तो अपने विचार को आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें। धन्यवाद।